हेलो फ्रेंड्स, यदि आप Pregnant हैं और आपको बार बार यूरिन आ रहा है और आप यूरिन जा जा के परेशान हो चुके हैं तो आपके दिमाग में एक सवाल बार बार आ रहा होगा कि आखिर मुझे क्या हो गया है, क्यों मुझे बार बार यूरिन जाना पड़ रहा है, क्या मुझे कोई बीमारी है, इन्फेक्शन है या और कोई प्रॉब्लम है जिसके लिए मुझे कोई दवाई लेनी पड़ेगी या डॉक्टर से मिलना पड़ेगा। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको इसी के बारे में बताने जा रही हूँ कि pregnancy के दौरान यदि आपको बार बार यूरिन आता है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि कारण समझना कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। जनरली जब pregnancy शुरू होती है और 12-13 हफ्ते की pregnancy होती है तो यूट्रस का साइज़ ऑलमोस्ट ब्लैडर के बराबर आ जाता है और वो ब्लैडर के ऊपर थोड़ा सा प्रेशर डालना शुरू होता है और जैसे ही ब्लैडर के ऊपर प्रेशर इंक्रीज होता है तो ब्लैडर इरिटेट होता है और बार बार वो कॉन्ट्रैक्ट होता है, जिसकी वजह से हमें यूरिन आता है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट कारण तो pregnancy का टाइम है और जैसे ही 12-13 हफ्ते उससे ऊपर निकलता है टाइम, यानी 14, 15 या 16 हफ्ते होंगे, तो धीरे धीरे ये प्रॉब्लम ऑटोमेटिकली ख़त्म होने लगती है। और जब वापस से थर्ड ट्राइमेस्टर शुरू होता है, यानी कि जब नौवां महीना लग जाता है, तब बच्चे का हेड पेल्विस में नीचे जाने लगता है, यानी कि अपना रास्ता बनाता है डिलीवरी के लिए। तब अगेन वो ब्लैडर के ऊपर प्रेशर डालता है और उसकी वजह से फिर से फ्रिक्वेंसी बढ़ जाती है, यानी आपको बार बार यूरिन आने लगता है। तो इन दोनों स्थितियों में आप कुछ नहीं कर सकते क्योंकि ये फिजियोलॉजिकल है, नेचुरल पार्ट है pregnancy की प्रोग्रेस का और ये फिजियोलॉजिकली अब ऑटोमेटिकली ठीक हो जाता है, तो इसके लिए आप बिल्कुल चिंता नहीं कीजिए। लेकिन यदि आपको बार बार फ्रिक्वेंसी के साथ, यानी कि बार बार यूरिन आने के साथ साथ आपको जलन हो रही है, यूरिन जाने के बाद आपको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, आपको थोड़ी बहुत कोई ब्लीडिंग भी हो रही है और, और कोई स्पाज्म जैसे या और कोई सिम्टम्स आ रहे हैं, तो डेफिनेटली ये इन्फेक्शन हो सकता है, क्योंकि बार बार यूरिन आना यूटीआई का यानी कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन का भी सिम्टम है। तो pregnancy के अंदर इम्यूनिटी कॉम्प्रोमाइज्ड होती है, इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं, इसलिए एसिम्टोमेटिक बैक्टीरियूरिया भी होता है, यानी कि आपको सिम्टम रहित pregnancy में यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो सकता है। और यदि आपको सिम्टम आ रहे हैं तो डेफिनेटली फिर तो यूटीआई को पहले डायग्नोस करना और रूल आउट करना ज़रूरी होता है, क्योंकि यदि फिजियोलॉजिकल भी हम तब बोल सकते हैं कि जब आपको इन्फेक्शन नहीं है। इसीलिए जब भी आप रूटीन एएनसी चेकअप के लिए यानी एंटीनेटल चेकअप के लिए डॉक्टर के पास जाती हैं तो जो डॉक्टर आपको रूटीन टेस्ट कराते हैं उसमें यूरिन का रूटीन माइक्रोस्कोपी भी लिखा जाता है, जिसमें ये चेक किया जाता है कि यूरिन के अंदर कोई इन्फेक्शन है या नहीं है। यदि उसमें इन्फेक्शन आता है, यानी कि पस सेल्स आती हैं या बैक्टीरिया आता है, तो हम उसका कल्चर एडवाइस करते हैं, यानी कि कल्चर सेंसिटिविटी टेस्ट बताया जाता है। कल्चर सेंसिटिविटी टेस्ट से हमें बैक्टीरिया कौन सा है, कितना इन्फेक्शन है और उसमें कौन सी मेडिसिन काम करेगी, ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें कल्चर सेंसिटिविटी टेस्ट से पता चलती है, जिससे कि हम पेशेंट को प्रॉपर ट्रीटमेंट दे पाते हैं, हम पेशेंट के ऊपर कोई दवाइयों का ट्रायल नहीं करते हैं और एग्जैक्ट मेडिसिन देते हैं जिससे कि प्रॉपर हंड्रेड परसेंट बेनिफिट मिलता है।
और उसी को जब कोर्स कंप्लीट हो जाता है तो उसी टेस्ट को दोबारा रिपीट किया जाता है, जिससे कि ये कंफर्म किया जा सके कि आपका ट्रीटमेंट कंप्लीट हो गया है, अब उसमें कोई इन्फेक्शन नहीं है। क्योंकि कई बार यूरिनरी कल्चर जब दोबारा कराते हैं सात से दस दिन के बाद, तब भी पॉजिटिव आ जाता है, तब हमें सेकंड कोर्स एंटीबायोटिक का देना पड़ता है। तो यानी कि जब तक कि आपका कल्चर सेंसिटिविटी टेस्ट नेगेटिव नहीं आ जाता तब तक आपका ट्रीटमेंट कंप्लीट नहीं होता। और ये कई बार एक बार में होता है तो कई बार दो से तीन बार का टाइम भी ले लेता है। तो इसलिए डॉक्टर के ऊपर विश्वास रखें और डॉक्टर जैसे जैसे आपको सजेस्ट करते हैं वैसे वैसे आपको फॉलो करना होता है, क्योंकि ट्रीटमेंट करना और दवाई से पेशेंट कैसे रिस्पॉन्ड करेगा ये डॉक्टर के हाथ में नहीं है। अब तीसरा कारण हो सकता है कि आपको कोई पथरी हो, यानी कि ब्लैडर के अंदर पथरी हो सकती है या किडनी के अंदर पथरी हो सकती है। जब किडनी के यूरिन के रास्ते से पास होती है या उसका छोटा मोटा कोई पीस निकलता है तब भी फ्रिक्वेंसी बढ़ जाती है, जलन होने लगती है और कई बार ब्लीडिंग भी होने लगती है। तो ऐसी स्थिति में आप जब सोनोग्राफी करवाते हैं तो आप किडनी की सोनोग्राफी भी कई बार एडवाइस की जाती है, जो कि एब्डोमिनल सोनोग्राफी में काउंट होती है। ऑब्स्टेट्रिक सोनोग्राफी यानी बच्चे की सोनोग्राफी में तो सिर्फ बच्चे की सोनोग्राफी की जाती है, माँ के लीवर और किडनी का स्कैन नहीं किया जाता है। तो यदि हमें लगता है कि किडनी का स्कैन करना है तो हमें अलग से एडवाइस करना पड़ता है। जब हम किडनी का स्कैन करेंगे तो हमें कंफर्म होगा कि उसमें यूरिन आपके किडनी में स्टोन है या नहीं है, या किडनी को ब्लैडर से जोड़ने वाली नली में कोई स्टोन है क्या। इसके अलावा आपको किडनी में भी इन्फेक्शन हो सकता है, जिसकी वजह से भी आपको पेशाब में जलन या फ्रिक्वेंसी बढ़ सकती है। बट किडनी में यदि इन्फेक्शन होता है तो वो थोड़ा सा सीरियस होता है, आपको फीवर भी आता है, चिल्स एंड राइगर्स के साथ में आपका टेम्परेचर बढ़ जाता है, Pregnant आपका पल्स रेट बढ़ जाता है और आप बीमार हो जाते हैं, तो उसके लिए आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना पड़ता है और कई बार आईवी एंटीबायोटिक्स की भी रिक्वायरमेंट आती है। जनरली फिजियोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल इसके अलावा और तीसरा कारण नहीं होता है। और यदि दोनों कारणों के बाद भी यदि आपको फ्रिक्वेंसी बनी हुई है तो फिर आपको एक यूरोलॉजिस्ट से ओपिनियन लेनी होती है। तो मैं समझती हूँ कि इस वीडियो से आपको ये समझ में आ गया कि फ्रिक्वेंसी अगर यदि आपको है तो डेफिनेटली वो फिजियोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल हो सकती है और उसके लिए डॉक्टर की सलाह से आप ट्रीटमेंट लेकर अपने आप को दुरुस्त कर सकते हैं। इससे रिलेटेड यदि और कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के हमसे पूछ सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।